दोस्तों हमारे वीडियो में असका बहुत बहुत स्वाज़त है तो मैं आपको अंदर से लेके चल रहा हूं भाई बहुत बंजरस में खाई है यह देखिए नीचे कितनी बड़ी खाई है तो हम लोग ऊपर से चल रहे हैं आप मचली का शिकार करने के लिए हैं तो आज आपक अब कि अब कि यहां से सीधे चलते जा रहे हैं तो आप लिए अगर फिशिंग करना चाहते हैं तो भाई कर सकते फिसिंग कर यह वाई उसका जो आनन जो इंज्वाइं मिलता ना भाई क्या ही बताऊं आपको वीडियो में बने रही है को ज़्यादा से ज़्यादम थांब करना है पूरी जानकारी considering video में अंळिखिये बहई नीचे ताला में हमको फिशुंग करना है देखें रहे कितना डेंगरस कुरा तो यह काफिभी पूरा जाई है काफिх डेंगरस घा सिरुबहा घियें बदेंगर चाहते काफिछ बासका ओन नेerinगरें काफिव थक् के साफ से लोग रेटाना रहे हैं की फिलाल उस तरह जाएंगे उस से लोड़ा वे निकल पर बीशे दूसरे वाले एरिया को कौन ऐं ngay हैं फिल्हाल है कि दिखा रहा हूं ये मैं ये जो चल रहा हूं इस जो में यह जंगल की अपिक बड़ा इंदर फिर्षिंग कर रहे हैं यहां-बहुत रहते हैं काफी डाई इसमें एक बार अजगर देखा गया था बहुत बड़ा जगर देखा गया था काफियो डेंगरस है वीच खाही नीचे गुर जा रहें निकलते हुए कात्र डेंगरस है हां पर बड़ी मख्ली का सिगार करने के लिए हो तूँ नदर से यहां पर देखे निकलिक कांपी डelf देखे बाए यह देखी वैइं कितना डंगरज जाने जुँगा है काटा लगजा सलाह ते लिए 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 करके हम सीधा बाहर की तरफ आगाएं दूसरे साइड में अब यहां से हम करेंगे मठली का सिकार देखें यहां पर हम करेंगे मठली का सिकार इसोटे कांफि यहीं डीटा पातर काफि डेंजरी से रास्ते से आ गया है क्या ज़िए लगा क्या अलगा नहीं उसलों लुग तो देखेंए बाहिए यहां पर फिसंग करेंगे तो देखेंए बाई यहां पर पुक्छ गया है हम है तो भाई यहां पर हम सीधा जाएंगे के लिए देखिए बाई कितने अटाइंगे दोस्ताइब नीचे जाने में काफी दिकत है यह देखिए धेरे-धेरे करके हम यहां पहुच गए है तो हम सीधा अपने वीवर से थे पूचेंगे कैसा लग रहा मचली वब्हा है क्यौन सब्सक्राव मिल चुकी Mais is फिसिंग करके काफी आणद मिल काफ़ी मजा रहा है अच्छा फिल हो रहा है तो सबहा हम यहींट करेंगे एक मचली को को देखे एक मचली दिखाई एक भात के निकालकर दिखाई ए रागर देखे भई ये मचली का सिखार हुआ है इसको हमारे हां कवाई बोलते हैं चिलापी बोलते भई आप किदर कौंस ये मचली बोलते कमेंड में जरूर बताना भई तो चलिए भई धन्यवाद